अस्सलाम वालेकुम जी। सो लास्ट लेसन में हम लोगों ने जो ज़्यादा टाइम स्पेंड किया था वो एट बिट सिक्सटीन और थर्टी टू बिट इमेजेस का जो कॉन्सेप्ट है उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश की थी। आ, इस लेसन के अंदर हम लोग photoshop को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करते हैं कि दैट हाउ photoshop वर्क्स। तो यहाँ पे मैं लेयर्स को ओपन कर लेता हूँ और जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास एक बाय डिफ़ॉल्ट लेयर photoshop ने ख़ुद ऐड कर दिया, दैट इज़ बैकग्राउंड, और ये बिल्कुल वाइट कलर है। इसका मैं लॉक यहाँ से ख़त्म करता हूँ जी। और डिफरेंट सिलेक्शन टूल्स को देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे इस रेक्टेंगुलर मार्की टूल की सिलेक्शन करता हूँ। अब जैसा कि बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं वो बड़े सिमिलर हैं इलस्ट्रेटर के साथ, तो आपको यहाँ पर जो छोटा सा एरो नज़र आ रहा है इसका मतलब है कि अगर मैं इस पर क्लिक एंड होल्ड करूँ तो मुझे मज़ीद ऑप्शंस नज़र आएंगी, राइट। तो मैं यहाँ से रेक्टेंगुलर मार्की टूल सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे जी मैं एक सिलेक्शन करता हूँ इस कैनवस के ऊपर, और इसके बाद मैंने इस सिलेक्शन को फिल करना है। तो अगर आप लोग लेफ़्ट साइड पे देखें तो यहाँ पे आपको ब्लैक और वाइट नज़र आएगा, ठीक है। अब अगर इलस्ट्रेटर की बात करें तो उसमें आपको फिल और स्ट्रोक नज़र आता है। इसमें आपको फोरग्राउंड कलर और बैकग्राउंड कलर, ये दोनों आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगी, ठीक है। इसमें आपको स्ट्रोक और फिल नहीं बल्कि फोरग्राउंड और बैकग्राउंड कलर्स आपको मिलेंगे, ठीक है। तो अगर आपने अपना फोरग्राउंड कलर अपनी सिलेक्शन में फ़िल करना है तो आप अपने कीबोर्ड से ऑल्ट डिलीट प्रेस करें, ठीक है। तो इसने क्या किया, आपका फोरग्राउंड कलर जो भी था वो उसने फिल कर दिया आपकी सिलेक्शन के अंदर। अभी भी जो आपको पार्ट नज़र आ रहा है ये सिलेक्टेड है, ठीक है, ये इन लाइन से पता चल रहा है। तो अगर मैं इस फोरग्राउंड कलर पर क्लिक करूं और मैं यहाँ से कलर चेंज करता हूँ और इसके अलावा मैं दोबारा ऑल्ट डिलीट प्रेस करता हूँ तो इसने फोरग्राउंड कलर मेरी सिलेक्शन के अंदर दोबारा से प्लेस कर दिया, ठीक है जी। अगर मैं अपनी सिलेक्शन ख़त्म कर दूं, मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल डी प्रेस करूंगा तो जितनी भी मेरे कैनवास के ऊपर सिलेक्शन होगी ये उसको ख़त्म कर देगा, उसको डी सेलेक्ट कर देगा, ठीक है। और इसको मैं करता हूँ जी जूम, जूम करके इसको देखते हैं तो यहाँ पे आपको पता चलेगा कि उसने कुछ Pixel के कलर्स को चेंज कर दिया है। अगर आप लेयर्स में भी देखें तो मैं इस रेड स्क्वायर को मूव नहीं कर सकता क्योंकि इसने क्या किया, इसने मेरे कैनवस के कुछ pixels का कलर ही चेंज कर दिया। जबकि इलस्ट्रेटर के अंदर हम कोई भी नई शेप ड्रॉ करते थे, कोई लाइन लगाते थे, तो वो अलग से लेयर में उसको ऐड करता था और हम उसको मूव कर सकते थे, उसको डिलीट कर सकते थे। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसा कि आपके पास एक वाइट बोर्ड है, ठीक है, फॉर एग्जांपल इसको कंसिडर कर लेते हैं, ये एक वाइट बोर्ड है और आप उस वाइट बोर्ड के ऊपर कोई पेंट कलर कर लेते हैं। सो ये आपने पेंट कर लिया अपने उस वाइट बोर्ड के ऊपर, तो आप इस पेंट को तो मूव नहीं कर सकते, लेकिन आप इस पेंट को ओवर राइड कर सकते हैं किसी और कलर के साथ, ठीक है, या आप इसको रिमूव कर सकते हैं, लेकिन आप इसको मूव नहीं कर सकते, ठीक है जी। तो इसका क्या हल है जी, हम दोबारा से सिलेक्शन करते हैं इस एरिया की और हमने इसको दोबारा वाइट में कन्वर्ट करना है। तो वाइट में हमारे पास वाइट कलर हमारा बैकग्राउंड कलर में प्लेस्ड है, तो मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल डिलीट प्रेस करूँगा तो ये बैकग्राउंड कलर इसने फिल कर दिया मेरी सिलेक्शन के अंदर, ठीक है। सो अगर आप फोरग्राउंड कलर करना चाह रहे हैं अपने सिलेक्शन वाले एरिया के अंदर तो आप ऑल्ट डिलीट प्रेस करेंगे, और अगर आप बैकग्राउंड कलर करना चाह रहे हैं सेलेक्टेड एरिया के अंदर तो आप कंट्रोल डिलीट प्रेस करेंगे, ठीक है। और ये कॉन्सेप्ट आपको समझना है कि photoshop अलग से लेयर्स ऐड नहीं करता, बल्कि आपके कैनवास के ऊपर पेंट कर देता है, ठीक है। ये पेंट कर रहा है मेरे कैनवास के ऊपर। और अगर आप जो ब्रश यूज़ कर रहे हैं तो ब्रश के ऊपर इस वक्त फोरग्राउंड कलर जो आप जो भी आपने सेलेक्ट किया हुआ है ब्रश वो वाला कलर इस्तेमाल करेगा, ठीक है जी। सो ये हमारे पास पेंट हो रहा है और इसको हम मूव नहीं कर सकते, बल्कि इसको ओवरराइड कर सकते हैं किसी और कलर के साथ, या हम लोग कंट्रोल ज़ी प्रेस करके वापस जा सकते हैं पिछले स्टेप्स के ऊपर। अगर आप चाहते हैं कि जो आप इसमें पेंट करते हैं, किसी Pixel को कलर असाइन करते हैं, उसको आप मूव भी कर सकें, तो उसका एक बड़ा अच्छा तरीका है। पहले हम यहाँ पे एक सिलेक्शन करते हैं, इसको वापस वाइट में कन्वर्ट करते हैं। मैं दोबारा कंट्रोल डी प्रेस कर रहा हूँ। यहाँ से जाके आप एक न्यू फाइल क्रिएट कर लें ठीक है जी। और इसके बाद मैंने लेयर वन को सेलेक्ट किया हुआ है, ये एक ट्रांसपेरेंट लेयर है, क्योंकि अगर मैं इसको हाइड करूं तो आपको पता चल रहा है this is a transparent layer. इसमें किसी भी pixel को कोई भी कलर असाइन नहीं हुआ हुआ। सो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं जी, इसके कुछ pixels को सेलेक्ट करते हैं और अपने कीबोर्ड से ऑल्ट डिलीट प्रेस करते हैं और उसके बाद कंट्रोल डी प्रेस करते हैं। ठीक है, तो इसने क्या किया जी, इसने मेरे इस लेयर के ऊपर कुछ pixels को एक कलर असाइन कर दिया। अब अगर मैं इसको मूव करना चाहूँ तो मैं इन कलर्स को मूव कर सकता हूँ, राइट। तो अगर आपका कोई बैकग्राउंड है और आप उसके ऊपर कोई कलर्स मूव करना चाह रहे हैं, कोई भी ऐसी चीज़ जो कि आप एडजस्ट कर, करना चाहते हैं बाद में भी, तो उसका बेहतर तरीका यह है कि आप इस लेयर की सिलेक्शन के बाद उसको कलर्स असाइन ना करें, बल्कि एक न्यू लेयर क्रिएट करें और उसके अंदर कुछ pixels को कलर असाइन कर दें। अब आप इन कलर्स को मूव कर सकते हैं। ठीक है, पीछे आपको ये लेयर नज़र आ रही है और फ्रंट साइड पे आपको ये वाला बॉक्स नज़र आ रहा है जो कि चंद pixels हैं जिनको हमने कलर्स असाइन किए थे। अब हम इन pixels को एक्चुअली मूव कर रहे हैं। ठीक है, तो एक बड़ा ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट है photoshop का कि इसमें pixels के जो कलर्स हैं वो किस तरह से काम करते हैं, बिकॉज़ ये वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा सा डिफरेंट है as compare to Adobe Illustrator. तो इसको समझना आ, बहुत ज़रूरी था, बहुत इंपॉर्टेंट था। इसके बाद हम अगले लेसन्स के अंदर कुछ सिलेक्शन टूल्स को देखेंगे और ये देखेंगे कि ये सिलेक्शन टूल्स कैसे डिफरेंट हैं और किन सिनेरियोज़ के अंदर आ, कौन से सिलेक्शन टूल ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। So see you in the next lesson. Thank you so much.